मेह 24 घंटे के अंदर हिजबुल्ला लड़ाकों ने इसराइली सेना पर ऐसा खुंखार और बेर रहम हमला किया कि इसराइल के प्रधान मंत्री नेत न्याहू और रक्षा मंत्री यॉव गालिंट के होश फाक्ता हो गए इसराइल को रत्ती भर उम्मीद नहीं थी कि हिजबुल्ला तेल अवीब के पास इसराइली सेना के गिलोट बेस को तबाह कर सकता है हिजबुल्ला के चीफ नसरूला ने डंके की चोट पर दावा किया है कि हिजबुल्ला ने रॉकेट और ड्रोन हमलों से इसराइल के 22 सैनिकों को मार डाला लेबनान के अलमयादीन टीवी चानल ने हिजबुला और योरोप के अपने सूतरों के आधार पर जो दावा किया वो हैरान कर देने वाला है लेबनान के अलमयादीन टीवी चानल के दावों के मताबिक इस्राइल पर हिजबुला ने दो चरणों में हमले किये हम आपको एनिमेशन के जरीए समझाने की कोशिश करते हैं कि आखिर हिजबुल्ला ने इस्राइली सेना पर इतना बड़ा हमला कैसे किया अल मयादीन टीवी चानल के मताबिक हिजबुल्ला ने इस बार ओपरेशन अर्बाइन के तहट इस्राइली सेना पर हमला किया है खबरों के मताबिक हिजबुला लडाकों ने इस्राइल की राजधानी तेल अवीव से कुछ किलोमीटर दूर इस्राइली सेना के गिलोट बेस और इन शेमर एर बेस को निशाना बनाया है हिजबुला ने हमले के पहले चरण के तहट इस्राइल की खूफिया यूनेट 8200 को निशाना बनाया है दामु के मताबिक शुरू में हिजबुला ने अंधा धुन रॉकेट से इस्राइली बेस पर हमले किये जिसमें ज्यादातर रॉकेट को इस्राइल के आईरन डोम ने तबह कर डाला है हिजबुला का दावा है ऐसा उसने जान बूच कर किया ताकि आइरन डोम की प्रतिरोध की शमता को खत्म किया जा सके अब दूसरा चरण समझे हिजबुला का दूसरा चरण इसके बाद हिजबुला ने इसराइल के गिलोट बेस पर दूसरे चरण का खौफनाक हमला किया हिजबुला ने अचानक से सेकेंडों में, माफ की जगा अचानक से सैकеннойों ड्रोन से हमले की हैं। ड्रोन हमला इतना तेज़ था कि गुलोर बेष में बैठे सैनिकों को बचने का मौका तक नहीं मिला. अल मयादीन टीवी चानल के मुताबिक हिजबुला के ड्रोन हमलों की वजह से इसराइल की 22 सैनिक मारे गए हैं जबकि 74 इसराइली सैनिक बुरी तरह से जखमी भी हुए है इसराइल ने कल ही दक्षिनी लेबनान में मौझूद हिजबुला के 20 से ज़ादा ठिकानों पर भयंकर हवाई हमले किये थे इसराइल के इस हवाई हमले में 15 बार एर स्ट्राइक हिजबुला पर की गई थी इस्राइल ने इस हमले के बाद दावा किया था कि उसके हमले में दक्षणी लेबनान में मौजूद हिजबुल्ला का एक टॉप कमांडर मरा गया है हैरानी की बाद तो ये है कि इस्राइल के इतने बड़े दावे के महज दस घंटे बाद ही हिजबुला ने तेल अवीब के पास मौझूद इसरेली सैनि ठिकानों को तबाहा और बरबाद कर डाला हिजबुला इस हमले को लेकर और क्या दावी कर रहा है ये भी जान दीजे इसरेल पर भारी पड़ा है हिजबुला और हिजबुला के दावों के मताबिक ओपरेशन अर्बाइन इसरेली सेना के लिए काल साबित हुआ है दावों के मताबिक हिजबुला ने महच एक ही हमले में इसरेल के 22 सैनिकों को जहां मारने का दावा किया है तो वही 74 सैनिक घायल भी हुए है हिजबुला का दावा है कि उसने अपने टॉप कमांडर हज महसिन उर्फ फाउद शुकर की हत्या का बदला इसरेली सेना से लिया है कमांडर फाउद शुकर को 30 जुलाई को बेरुत में एक मिसाइल हमले से इसरेल ने मार दिया था हिजबुला चीफ नसुरला के मताबिक ऑपरेशन अर्बाइन के तहट तेल अवीव से 40 किलोमेटर और लेबनान से 75 किलोमेटर दूर इसरेली सेना ठिकानों पर हिजबुला ने हमले किये हिजबुला ने एसरेल की खूफिया यूनिट को निशाना बनाया जो लगातार दक्षिनी लेबनान पर हमले कर रही थी एसरेली सेना भी मान चुकी है महच 12 घंटे के अंदर लेबनान की तरफ से हिजबुला ने 30 रॉकेट दागे हिजबुला के रॉकेट्स अल-जलील को निशाना बनाया है पिछले एक घंटे में हिजबुला उत्तर एसरेल पर 60 से भी जादा रॉकेट दागे है एसरेली सेना दक्षिनी लेबनान में हिजबुला पर हमले कर रही है इस्राइली सेना के मताबिक उसने हिजबुला के जबकिन के बाहरी इलाके राशाया, अलफखर और येटर पर हवाई हमले किये है जबकि एक इस्राइली टैंक ने खियाम पर भयंकर हमले किये और इसके अलावा इस्राइली सेना ने अलवजानी पर भी हमले किये है हिजबला को कमजोर समझना शायद इसराइली सेना की सबसे बड़ी भूल साबित हो चुकी है इसराइली सेना बेशक गाजा के साथ साथ लिबनान पर घाता खमले कर रही हो लेकिन खुद इसराइल के टॉप सैन्य ओफिसर चेतावनी दे रहे हैं कि हिजबला को हमास समझना इसराइल सेना की बड़ी भूल साबित हो सकती है हम आपको इसराइल के इसराइली रिजर्व मेजर जनरल इज्याक ब्रिक के बयान और चेतावी दिखाते हैं कि जिसमें वो साफ साफ संके दे रहे हैं कि हिजबुला के सफाय के चकर में कहीं इसराइल का ही सफाया ना हो जाए बताने कि रिजर्व मेजर जनरल ब्रिक का साफ कहना है कि अगर लेबनान से सीधी और बड़ी जंग इसराइल ने की तो इसके गंभीर परिणाम भुगतने होंगे उन्होंने यहां तक कहा कि इस्राइली सेना के टॉप अफसरों की निरथक होती जा रही है इस्राइली चैनल 12 के साथ एक इंटर्व्यू में इस्राइली जनरल ब्रिक ने ये तक कह दिया कि हिजबुला पर हमले का जूठा प्रचार बंद करें क्योंकि इस्राइली सेना के पास सिर्फ छे डिविजन है हमास तक को खत्म नहीं कर सकती ऐसे हालात में लेबनान में हिजबुला से सीधी जंग इस्राइली सेना की छे डिविजन नहीं कर पाएंगे और लेबनान युद इस्राइल के वजूद पर बहुत भारी पर सकता है हलाकि इस्राइली जनरल ब्रिक खुलन खुला इस्राइली टीवी चानल पर इस्राइली सेना को कटगरे में खड़ा कर रही है इसके पीछे की सबसे बड़ी वज़ा है हिजबुला की जबरदस सैन्यक्षमता इस्राइली सेना के खुद हिजबुला के पास 45,000 लड़ाके हैं जिसमें 20,000 सक्रिय रहते हैं 25,000 रिजव में हैं हमास के विपरीट हिजबुला के पास शक्ती शाली मिसाइलों और रॉकेटों की सीरीज मौजूद है जिनकी संख्या वाशिंग्टन में मौजूद वार एक्सपर्ट के मुताबिक दो लाग तक है हिजबुला की दो लाग मिसाइल और रॉकेट इस्राइल के शक्ति शाली एर फोस और मिसाइल रक्षा नेटवर्क को पूरी तरह से तबाह कर सकती है जरा हिजबुला के इस वीडियो को भी देखिए जहां एक विशाल सुरंग में हिजबुला के खतरनाक लड़ाके घातक हत्यारों से लैस है दिखाई दे रहे हैं वीडियो में हिजबुला के लड़ाके सूपर सोल्जर्स की नजर आ रही है हिजबुला की सुरंगों की खास बात तो ये है कि ये लगभग दो मनजिल उची हैं सुरंग में घातक मिसाइले रॉकेट भरे पड़े हैं बड़े बड़े ट्रकू पर सैक्रों मिसाइले लड़ी हैं चौकाने वाला हिजबुला के वीडियो में नई इमाद चार सुरंग दिखाई गई हैं अभी तक दुनिया हमास की सुरंगों के बारे में नहीं जाकती थी लेकिन पहली बार हिजबुला ने घातक हत्यारों सिल्लै सुरंग दिखा कर इजबुला और उनके सहयोग्यों के होश उड़ा दिये हैं दावा ये किया जा रहा है कि इरान की सुरंग मिसाइले इसराइल पर हमला करने के लिए खोल दी हैं इसहफते इसराइली आर्मी रेडियो के मताबिक नेतनियाहु सरकार ने हिजबुला जंग के लिए अतिरिक 50,000 रिजब सैनिकों को बुलाने की मनजूरी दे दी है इस्राइली सेना ने लेबनान में बंबारी कर हिजबुला के कई वरिष्ट कमांडरों को मार किराया है इसके बावजूद हिजबुला के हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे है ऐसे में कयास ये लगाए जा रहे हैं कि इस्राइली सैनिक जल्द ही लेबनान में घुसकर हिजबुला के खिलाब जमीनी कारवाई कर सकते हैं इसे साफ हो गया है कि अब हिजबुला और इसराल में बेहत खूनी जंग जमीनी स्टर पर शुरू हो जाएगी तो ये लाल काफी जादा खौफनाख होगा ये देखने वाला या एन दोनों की जंग और कितनी जादा तेज होगी हला कि लाकि बाइस। इसमें मारे गए हैं प्रिक्त!